bihar में कानून और व्यवस्था की हालत को लेकर आरजेडी ने nitish kumar पर निशाना साधा है। आरजेडी के वरिष्ठ नेता रघुवंश प्रसाद सिंह ने सिवान में पत्रकार और गया के आदित्य हत्याकांड की चर्चा करते हुए कहा है कि जो भी घटनाएं हो रही हैं उसकी जिम्मेदारी सरकार की है, उसके अगुआ मुख्यमंत्री हैं। उनसे बात की India TV संवाददाता नीतीश चंद्र ने।
सवाल आरजेडी पर भी उठता रहा है और खासतौर से चूंकि आरजेडी से जुड़े लोग रहे हैं, इसमें शामिल रहे हैं, तो इसलिए ये उठता है सवाल कि क्या आरजेडी की तरफ से कोई दबाव है?
जुड़े लोग जुड़े कानून की नज़र में कोई किसी, कोई किसी से जुड़े रहें, कानून की नज़र में जो कसूरवार हैं उनको दंडित होना चाहिए। कोई पार्टी
जिम्मेवारी किसकी है? आरजेडी की जिम्मेवारी नहीं बनती?
मैंने आरजेडी कौन कहता है जो आरजेडी गैर जिम्मेदार है क्या?
नहीं, इस पूरे घटनाक्रम के लिए जो कुछ हो रहा है, कानून व्यवस्था की स्थिति संभल नहीं पा रही है, लगातार घटनाएं हो रही हैं, जिम्मेवार कौन है?
जिम्मेदार तो सरकार न होती है, अदना आदमी के हाथ में क्या है?
सरकार मतलब nitish kumar?
नहीं, नहीं, सभी संयुक्त जवाबदेही होती है सरकार की, सभी जो लोग सरकार में जो भी शामिल हैं सबकी जवाबदेही है, लेकिन उसके अगुआ मुख्यमंत्री हैं तो मुख्यमंत्री की, अ, ज़्यादा जवाबदेही है।